हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल एन आपको बताने वाली हूँ अवसी खाने के अध्बुत फायदे के बारे में जिसके बारे में फ्रेंड्स आप सुनका बिल्कुली हैरान रहा जाएंगे कि ऐसी के इतने वी फायदे होते हैं फ्रेंड्स अलसी को इंग्लिस में फ्लیک सिट बोल जाता है और अलसी जो है आपके शरीर के बहुत सारी उसलिए बीमारियों को दूर करने में बहुत ज़्यादा फायदीमंद होता है। exemplu इस आना उंट मैं इस सामरा के आपके स्वास के लिए नहीं बलकि आपके स्कीन और ईस्केन और एर के लिएasia है और आपके बालों के लिए बीजसें कासी काफी फायदेमंद हो हता है। बहुत सारी इसके benefits होते है है और इसीडियो में मैं आपको इसके सारे benefits के बारें बताऊंगी। मैं आपको बताऊँगी कि lihat LC को कैसे यूज करना मैं कैसे बना कर इसको मैं नहीं सेवा ने में वाली है। इसलिए वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं किजएगा आपके लिए बहुत ज्यादा है तो विडियो में आगे बाएं एक सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे चैनल को और भी सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज हमारे शेयों को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को प्रेश करके और अपने पर क्लिक कर लिजेगा ताकि चब भी मैं कोई नी वडियो डालूंगी तो इसका नोटिफिकेस्टन आपको सबसे पहले मिलेगा तो अब मैं आपको बताओंगी अलसी के बढ़ी जाता है और कच्चे अलसी के बीज के तुलना में भूनेवे अलसी के बीज खाने से बहुत सारे लाब मिलते हैं और इसे आप खाने में किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं दरसल फ्रेंड्स अलसी के लगवर एक चमश बीज कर सेंद करने से आपके सरी को 37 कालोरी कि मिलती हैं जिसमें की फाइबर प्रोटीन और जैसे जरूरी इंट्रEMA भी होते हैं कि आपके स्वास में यृफ करते हैं तो अब मैं अपको बता थी फ्रेंट्सक्राइब के बारे मिज़ब्सके बारे मिल्डिय। तो friends जो है आपके सरी में इनरजी के कमी के कारण होता है, इसमें आपको भुनी में अल्सी कहाना काफी फाइदे मंन्द हो सकता है. है या किसी भी खाने के साथ अप सकते है अगर पाड़ा बना लिए तो यह जो है एक इनरजी बुश्टर की तरह काम करता है और आपके वीकनेस पो दूर करने में काफी फैल्प करता है इसका जो से केंन्ट बेनीफिट है फ्रेंट्स ओ है कि आपके कि हाई ब्लद प्रेसर की समझ्या को दूर करने में अलसी के बींज जो काफी फायदेमंद होते हैं अगर आपको देली एक चमग सेवन करते हैं या आप दीन में दो टाइम भी सेवन करते हैं तो लिए侯ा आपको काफी फायदा मीलेगा आपका CDCHe सब्सक्राइब करने में काफी करता है अगर आपका हाई राता है तो आपको बीच को भून कर एक चमस सूबा और एक चमस साम को लेना चाहिए इसके प्लेटर को अस्तर को कम करने में मदद मिलती है और फ्रेंट्स जब कोलेस्टरोल आपका ज्यादा रहता है तो इससे आपको हार्ट अटैक आने के चांसेज बढ़ जाते हैं लेकिन अगर आप डेली अलसी के बीच का रेगुलर सेवन करते हैं तो इससे आपका ल्डियल यानि खराब कोलेस्टरोल के अस्तर को कम करने में अगर अपने बढ़ते वजन से परिसान है तो हर बार खाना खाने के बाद बूने वे अलसी का सेवन करते हैं तो इससे आपको दो फादे होंगे फ्रेंट्स प्रोटीन वाट्रह में होती है इससे आपको कम लगे गा और आपको वेट काफी तेजी से कम होगा और दूसरा फ काफी में काफी हेल्प करेंगे इसका नेक्ट समस्या की सअक्टा उ शूचकरत करते हैं अगर को को काफी पुरान समय से काफी समस्या से संथ है तो इस समस्या को दूर करने में सवन करते हैं तो काफी डियुक्Fr crajda Rhega ऐसे दरसल स्फाइबर काफी मात्रा मिलता है अगर आपके ऊपर लॉण कर खाते हैं तो आपके पीमें तो डोटाłos को बढ़ाता है इस तरह से आपके म्ल में करण जो जोड़ता है उसे मुलायं बनाता है जिसके वज़ा स自然 को क्यों समस्या से het तो अगर आप डेली भूनेवी अल्सी का कम से कम एक चमस्च डेली वह वे सुभा में खाते हैं तो इसके काफी रहत मिलती है काफी फाइदेबंद होता है फ्रेंट्स नेक्स्ट बेनिफिट है फ्रेंड्स की अलसी के वीज आपके इस्कीन और बालों के लिए काफी फायदेमांद होते हैं क्योंकि फ्रेंड्स से भूनी हुई अलसी में बिटामिन E भरपूर मात्रम पाय जाता है जो कि आपके इस्कीन और बाल दोनों को स्वास रखने में प्तों करता है और इना के वाला को बनाओट में सुधार करते हैं बलकि नए के वीकास को भी बढ़ादों देवा है और उसके आपके बालों की जड़ों में मजबूत बनते हैं जिससर्शलकों बाल जण घर안सी कारण हो सेगराइं को परना और आफ अगर आपको नीद्र की समस्या है अनिद्रा की समस्या है तो इस के लिए towards us again सभूक को तेहरे सकते हैं अनिद्रा की समस्या है तो नीद्र को तो दूर करने के लिए फ्रेंट्स आप भूने ही अलसी को आलसी का पारड़ बना लीजिए और एक ग्लस दूद में इक चिमत से लसी के पारड़ को डालकर टेली रात को सोने से पहले पीजिए फ्रेंट्स इस से आपके अनिद्रह की समस्या दूर होली आपकी निंद जो है ब तेल उसका काफी अच्छा है आपके नीन की समस्या को दूर करने के लिए तो इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे बेनिफिट्स बता हैं और इस तरीके से आप अलसी के बीजो को भून कर इसका पाड़र बना कर या भून कर आप इसका सेवन कर सकते हैं आप चाहें तो इसे भून कर डारेक्ट आप सबजी में दाल में अभी यूच कर सकते हैं इससे चिड़क कर या आप इसे पाड़र बना लिजिए गा तो ज्यादा सही रहेगा फ्रेंड्स पाड़र जो है बनाने के बाद बहुत ही जाद टेस्टी लगता है अगर आप इसमें दाल में यू च्बसुए मैं जब घर आपक हैंज आपको इस जादा करेंध लगी होगी तो प्लीज ईस वीडियो को लाइक कीजीगा ज्यादा ज़्यादा सेयर कीजिए गार ऐसे ही और बहूंचे ईंपने इन्पर मैटी लुदीос पाने के लिनीए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेश करके आने वाले वीडियों को नट फीकिस सब सबको मिलता रहा है मिलते हैं अपने नेक्ट वीडियों फ्रेंड्स ऐसे इंफर्मेटिव वीडियों के साथ तब तक के लिए धन्य बाद